ये akashvani है। अब आप लवली निगम से समाचार सुनिए। लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण के लिए प्रचार आज शाम समाप्त हो जाएगा। राजनीतिक दलों के शीर्ष नेता मतदाताओं को लुभाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहे हैं। तेरह राज्यों की नवासी लोकसभा सीटों पर शुक्रवार को मतदान होगा। इसमें केरल की 20, कर्नाटक की 14, राजस्थान की 13, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र की आठ आठ, मध्य प्रदेश की छह, असम और बिहार की पाँच पाँच, पश्चिम बंगाल और छत्तीसगढ़ की तीन तीन और त्रिपुरा तथा जम्मू कश्मीर की एक एक सीट शामिल हैं। प्रधानमंत्री और भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता NarendraModi ने आज छत्तीसगढ़ के सरगुजा लोकसभा क्षेत्र के अंबिकापुर नगर में आम सभा को संबोधित करते हुए कहा कि कांग्रेस की कोशिश रही है कि आदिवासियों और अनुसूचित जातियों का आरक्षण कम करके धर्म के आधार पर आरक्षण दिया जाए। श्री मोदी ने कहा कि कांग्रेस संविधान बदलकर अनुसूचित जाति, जनजाति और पिछड़े वर्ग का हक अपने वोट बैंक को देना चाहती है। उन्होंने कहा कि आरक्षण की रक्षा सिर्फ भाजपा ही कर सकती है। इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने छत्तीसगढ़ सरकार का उपलब्धियों का भी जिक्र किया। श्री मोदी ने मध्य प्रदेश के सागर और हरदा में जनसभाओं को संबोधित करने का भी कार्यक्रम है। बाद में श्री मोदी भोपाल में रोड शो भी करेंगे। लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण में 26 अप्रैल को मध्य प्रदेश की छह सीटों के लिए मतदान होगा। गृह मंत्री और भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता अमित शाह ने कांग्रेस और वाम दलों पर People's Front of India PFI और एसडीपीआई जैसी राष्ट्र विरोधी ताकतों से समर्थन देने का आरोप लगाया है। श्री शाह ने आज अलप्पुझा में एक जनसभा को संबोधित करते हुए आरोप लगाया कि इन दोनों पार्टियों ने अल्पसंख्यक वोट बैंक के खातिर केरल में आतंकवाद को बढ़ावा दिया। उन्होंने कहा कि भाजपा के शासन में पीएफआई जैसे संगठनों को पनपने नहीं दिया जाएगा। श्री शाह ने भारत के परमाणु शक्ति संपन्न होने पर सीपीआईएम के विरोध की आलोचना की और कहा कि देश राष्ट्रीय सुरक्षा के हित में परमाणु शक्ति बना रहेगा। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी ने कहा है कि उनकी पार्टी का घोषणा पत्र से प्रधानमंत्री NarendraModi बेचैन हो गए हैं। राहुल गांधी का यह बयान प्रधानमंत्री NarendraModi द्वारा कांग्रेस के घोषणा पत्र की आलोचना किए जाने के बाद आया है। श्री मोदी ने आरोप लगाया है कि कांग्रेस पार्टी लोगों की संपत्ति का बंटवारा करने की योजना बना रही है। कांग्रेस ने इस महीने के शुरू में न्याय पत्र के नाम से अपना घोषणा पत्र जारी किया था। इस घोषणा पत्र में पांच न्याय और 25 गारंटी पर विशेष जोर दिया गया है।
राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने जलवायु परिवर्तन के विषय को गंभीर बताते हुए इसके प्रभावों से निपटने के लिए वन संरक्षण की भूमिका पर जोर दिया है। राष्ट्रपति ने आज देहरादून के वन अनुसंधान संस्थान में भारतीय वन सेवा परिवीक्षाधीन अधिकारियों के दीक्षांत समारोह को संबोधित करते हुए कहा कि मानव जाति जानबूझकर वनों के महत्व को भूलने की गलती कर रही है। उन्होंने कहा कि मनुष्य पृथ्वी के अमूल्य संसाधनों का मालिक नहीं बल्कि संरक्षक है। दीक्षांत समारोह में इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वन अकादमी के 2022-24 कोर्स के निन्यानवे परीक्षाविधीन अधिकारियों को स्नातक की डिग्री प्रदान की गई। इनमें भूटान के दो प्रशिक्षु अधिकारी भी शामिल हैं। प्रधानमंत्री NarendraModi ने कहा है कि बेहतर कल के लिए मजबूत बुनियादी ढांचे में निवेश जरूरी है। प्रधानमंत्री ने आपदा प्रतिरोधी बुनियादी ढांचे पर छठे अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में एक वीडियो संदेश में कहा कि आपदाओं को अक्सर आर्थिक नुकसान की दृष्टि से देखा जाता है, लेकिन इनका व्यक्तियों, परिवारों और समुदायों पर वास्तव में बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है। उन्होंने नई बुनियादी ढांचा परियोजनाओं और आपदा के बाद पुनर्निर्माण के प्रयासों में मजबूती के पहलू पर जोर दिए जाने की आवश्यकता पर भी बल दिया। श्री मोदी ने कहा कि आपदाओं का प्रभाव सीमाओं से परे होता है और इससे निपटने के लिए देशों के बीच परस्पर सहयोग जरूरी है। दो दिन का ये सम्मेलन आज नई दिल्ली में शुरू हुआ। आईपीएल क्रिकेट में आज दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में दिल्ली कैपिटल्स का मुकाबला गुजरात टाइटंस से होगा। ये मैच शाम साढ़े सात बजे शुरू होगा। अमेरिका के सीनेट ने एक विवादास्पद विधेयक को मंजूरी दी है, जिसके अंतर्गत टिकटॉक को अमेरिका में प्रतिबंधित किया जा सकता है। राष्ट्रपति जो बाइडेन इसे काफी गंभीरता से ले रहे हैं। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।